Hello everyone, welcome to Selenium tutorial. अभी तक हमने देखा कि कैसे हम लीनियर्स, मॉड्यूल्स या लाइब्रेरीज बना सकते हैं या अपनी यूटिलिटीज बना सकते हैं। एक तरीके से हम अपनी हेल्पर क्लासेस बना रहे थे। तो आगे हम देखेंगे कि कैसे हम data को यूज करके, जिसमें हम टेस्ट data चेंज कर सकते हैं, वो Data Driven फ्रेमवर्क्स बना सकते हैं। तो let's say हम एक पैकेज बनाते हैं फिर से। इसमें हमारी क्लास है, let's say हमारी टेस्ट क्लास है। अब इस क्लास में हमने let's say अभी मेन मेथड बनाया, तो आप चाहो तो उसको मॉड्यूलर जो आपने यूज कर रखा है एज इट इज उसको भी यूज कर सकते हैं, बट हम एक सेपरेट एक तरीके से बना के देखते हैं। तो यहाँ पर जो है let's say मैं एक ऑपरेशन परफॉर्म करता हूँ। फिर से हम वही क्रोम ड्राइवर इनिशियलाइज कर रहे हैं, क्रोम ड्राइवर को ड्राइवर का ऑब्जेक्ट इनिशियलाइज कर रहे हैं क्रोम ड्राइवर से। तो यहाँ पर की वैल्यू प्लेयर दे देंगे और उसके बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, ड्राइवर डॉट गेट, हम एक यूआरएल पे जाएंगे और उसके बाद let's say कोई data है जो मुझे पास करना है। तो let's say मैं लॉग इन कर रहा हूँ, तो मुझे driver dot find by element by dot I D एक टेक्स्ट बॉक्स पे जाके data सेंड करना है। तो ये जो भी मेरी आईडी होगी, और उसके बाद मैं सेंड कीज करूंगा। ऐसे ही मैं जो भी एक्शन परफॉर्म करना है और करूंगा। तो ये जो मेरी वैल्यूज है ये मैं चाहता हूं कि कहीं और से आए। लेट्स से मैं ये तो यहां पर डाल देता हूं system dot set property, let's say हम हार्ड code कर देते हैं, लेकिन इसके बाद ये इंपोर्ट करेंगे और इसके बाद जो भी वैल्यूज है, let's say मेरी आईडी, मेरा data और मेरा जो भी वैल्यू यहाँ पर है वो मुझे चाहिए कि वो अपने आप ही एक data सोर्स से आए। तो let's say मैं अभी के लिए क्या करता हूँ, एक यूआरएल पे जाएंगे, let's say fb.com। तो हम fb.com पे गए, facebook.com, यहाँ पर मैंने इंस्पेक्ट किया तो इस facebook.com को अभी के लिए मैं अपने यहाँ पर लिख रहा हूं कॉपी नहीं हुआ था, कॉपी करेंगे। यहाँ पर मेरी आईडी है ईमेल और सेंड कीज मैं करता हूँ test at the rate Gmail dot com. ऐसी मेरी यहाँ पर पासवर्ड की आईडी है पास, और यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड वन टू थ्री पा-, पास कर देता हूँ। तो या तो आप ये चीजें प्रॉपर्टी फाइल से उठा सकते हैं जैसे हमने उठाई थी, पर ये डिफरेंट data सोर्स से भी आ सकती है और उस केस में क्या होगा, आपका data वेरी कर सकता है। तो let's say मैं वो XLS ही यूज करता हूँ रीड करने के लिए, तो XLS की यूटिलिटी उठाएंगे यहाँ से और यहाँ पेस्ट कर देंगे। तो ये एक तरीके से हमारी XLS हेल्पर हो गई। इसे let's say rename कर देते हैं हम लोग। तो यहाँ पर ये रीनेम हो गया और उसके बाद अब ये XLS हमारा लिए data उठाएगा। तो अभी जो ये मेन मेथड में हो रहा था काम, तो let's say हम इसे कहते हैं public static XLS data pick data picker. तो यहाँ पर हमने एक, तो यहाँ हमने एक मेथड बना दिया XLS data picker. सो यहाँ पर जो ये सब वैल्यूज है ये, ये रीड करके ला रहा है, पर इसका जो रिटर्न टाइप है वो एक लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग हो जाता है let's say. तो यहाँ पर हमें एक रिटर्न ऐड करना होगा। तो अगर मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कि जब भी मैं यहाँ पर वैल्यू कर रहा था तो ये स्ट्रिंग बफर में डाल रहा था और उसके बाद मैंने इसे एक स्ट्रिंग में डाल दिया। तो इसकी जगह मैं इसको एक लिस्ट में डालूंगा। तो ये मेरी एक लिस्ट हो गई।
तो यहाँ पर जब मैंने लिंक लिस्ट एक डिफाइन कर दी तो अब यहाँ पर मैं इसको नहीं इनिशियलाइज कर रहा, और जहाँ पर मैं ये data डॉट अपेंड कर रहा था, यहाँ मैं data डॉट ऐड कर सकता हूँ। और यहाँ पर क्योंकि मेरी सिर्फ स्ट्रिंग की लिस्ट है तो यहाँ पर मैं एक तरीके से स्ट्रिंग का लिए ऐड कर रहा हूँ data को। तो यहाँ मैंने data ऐड कर दिया और मुझे ये प्रिंट नहीं करवाना और मैं रिटर्न करवाऊंगा data को। तो मैं यहाँ पर अपने XLS को खोलूंगा और XLS में अपना data चेंज करूंगा। तो let's say मुझे क्या-क्या चाहिए वो देखते हैं। तो मुझे यहाँ पर चाहिए पहले मेरा यूआरएल, तो यहाँ पर यूआरएल आ गया मेरा facebook.com। उसके बाद मेरा आ गया एक ईमेल, तो ईमेल मेरा क्या है, और उसके बाद पासवर्ड। बाकी सब डिलीट कर देंगे। अभी मैं सिंपल वैल्यूज उठा रहा हूँ, आप चाहो तो कॉलम नेम दे के ऊपर नीचे से वैल्यूज उठा सकते हैं, जैसे TEST वन TEST टू, मान लो TEST वन की कॉलम नेम चाहिए आपको तो उससे भी data आप उठा सकते हैं, वो वाला रेफर देके, तो उस रो के बेसिस पे आप, अ, पूरा का पूरा वैल्यू दे सकते हैं। तो पहले हम एक बार ये लीनियर script चला के देखते हैं कि क्या ये चल रही है, फिर उसके बाद हम, अ, डेटाबेस से वैल्यू, सॉरी, अ, XLS से वैल्यू उठाएंगे। तो फेसबुक पे गया ये और इसने यूजर नेम पासवर्ड राइट कर दिया। तो अब मैं क्या करूंगा, एक लिस्ट लूंगा और इसके बाद क्या करूँगा कि एक मेरी data की लिस्ट हो गई और वो क्या करेगी, XLS हेल्पर को मेथड को कॉल करेगी। अब इसके बाद क्या होगा कि यहाँ पर मैं data dot get first value, फिर उसके बाद यहाँ मैं सेकंड वैल्यू लेऊंगा और या थर्ड। अब देखते हैं कि data उठ के आ रहा है या नहीं आ रहा। तो ये data प्रिंट तो हो गया मेरा एज इट इज, पर क्या ये एक्चुअल में एक्शन परफॉर्म होता है? तो यहाँ पर मेरा फेसबुक पे गया तो हमारा फर्स्ट data हमारा आ गया जो हमारा यूआरएल था। अब उसके बाद मेरा यूजर नेम और पासवर्ड भी राइट हो गया। तो यहाँ पर हमने data एक data सोर्स से उठाया जो आप कभी भी XLS में जाके चेंज कर सकते हैं। और अगर आपको चेंज नहीं करता, आपको मल्टीपल data से टेस्ट करना है, तो उसके लिए क्या होगा, यहाँ पर आप एक ऊपर कॉलम देंगे तो ये हमारा TEST वन का data हो गया, फिर हमारा TEST टू का data हो गया। तो मतलब दो आप TEST वन और TEST टू आप दे सकते हैं और यहाँ पर आप data चेंज कर दीजिए। तो आप चेक करेंगे कि अगर कॉलम वन TEST वन है तो आप ये वाले कॉलम्स रीड कीजिए, कॉलम टू अगर ये वाला आपको TEST टू उठाना है तो आप ये वाला कीजिए। अगर आपको सारे उठा रहे हैं तो आप एक एक करके ये ऐसे data उठाते जाइए, लूप करते जाइए, जो हमने पहले भी किया था। हमने पहले जब XLS हेल्पर बनाई थी, एक तरीके से XLS यूटिलिटी बनाई थी, तो हमने देखा था कि कैसे हम लूप करके डिफरेंट data को उठा सकते हैं, डायगनली, वर्टिकली, हॉरिजॉन्टली। तो वैसे ही आप सिंपल एक वैल्यू मैच करके उठा सकते हैं। तो ये हमने देखा कि हम कैसे data ड्राइव करके, कैसे XLS से या ऐसे ही हम SQL से data उठाएंगे तो वैसे भी आप पास कर सकते हैं वैल्यूज को। तो हमने देखा कि कैसे हम ये वैल्यूज पास करके डिफरेंट data सेट के साथ आप टेस्टिंग कर पाएंगे और फ्रेमवर्क्स बना पाएंगे। तो आगे हम देखेंगे कि कैसे कीवर्ड या हाइब्रिड को यूज कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू।